सभी किसान साथियों को राजेश कटारिया तरफ से नमस्कार। आज भी हमारा स्पेशल विषय होगा दीमक के बारे में। दीमक के बारे में कई मिथ्य हैं। ज़्यादातर किसान भाइयों के नज़र में दीमक किसान के लिए बहुत ही हानिकारक है, लेकिन कुछ परसेंट जिसको पूरी नॉलेज हो चुकी है, अध्ययन कर लिया है, उनकी नज़रों में दीमक किसान का मित्र है, यानी कि फायदेमंद है। तो इस विषय में मैं आपको कुछ उदाहरण दूंगा, उससे आप खुद डिसाइड करना भाई ये आपका मित्र है या दुश्मन है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी किसान भाइयों से अनुरोध करूंगा, जो भी नए किसान हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ बेल आइकन दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो साथियों, सबसे पहले क्या होता है, अगर आप जैविक खेती कर रहे हैं तो जैविक खेती में सबसे बड़ा रोल जीवाणु, फंगस और बैक्टीरिया, इनका बहुत अहम रोल होता है। अगर जिस खेत के अंदर ये तीनों नहीं होंगे तो वहाँ जैविक खेती सक्सेसफुल नहीं होगी। चाहे आप कितना भी जोर लगा लें, आपकी जैविक खेती में खर्चा बढ़ता चला जाएगा, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं होगी, क्योंकि जैविक खेती में इनका अहम रोल होता है। इनका रोल क्या होता है, सबसे पहले अगर हम जीवाणु की बात करें तो जितने भी जीवाणु होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, वे पौधे को हर तरह से nitrogen, phosphorus, potassium, zinc, sulphur, magnesium, जितने भी पोषक तत्व होते हैं, सभी को पौधे को ग्रहण कराने में उन्हीं का रोल होता है। क्योंकि जब भी हम अपने खेत के अंदर, चाहे वो रासायनिक खेती कर रहा है या जैविक खेती कर रहा है, अगर हम रेडीमेड कोई भी खाद लेके आते हैं और वो अपने खेत के अंदर डालते हैं, तो वो खाद कभी भी पौधा डायरेक्ट ग्रहण नहीं कर पाता। उसको ग्रहण करने के लिए जीवाणु का अहम रोल होता है। जीवाणुओं के द्वारा वो पौधे को ग्रहण होता है। और जैसे अगर हम रासायनिक खेती में यूरिया, डीएपी, पोटाश जितना भी डालते हैं, तो आपने देखा होगा उनका मुश्किल से 15 से 20 परसेंट, तीस परसेंट, कहीं कहीं 40 परसेंट तक के वो पौधे को ग्रहण होता है। वो भी पौधे को ग्रहण जीवाणुओं के माध्यम से ही होता है। बाकी वो जमीन के अंदर लोक हो जाता है, कुछ हवा के अंदर उड़ जाता है।
तो साथियों, हम क्या करते हैं, दीमक जब भी हमारे खेत में नजर आता है तो हम क्लोरोपारीफास दुकान पे जाते हैं, वो दीमक की दवाई दे देता है और अपने खेत में उसको लगा देते हैं। जैसे ही भी हमने क्लोरोपारीफास का अपने खेत में पानी के माध्यम से या भी उसको यूरिया मिला के या भी उसको रेती में मिला के खेत में जैसे उसको छिड़काव किया या पानी के साथ चलाया, तो जितने भी सूक्ष्म जीव, जितने भी बैक्टीरिया और जितने भी फफूंद होती हैं वो सभी का कल्याण कर देता है, सभी को मार देता है। तो हमारे पौधे को ना तो नाइट्रोजन उपलब्ध होती सही ढंग से, ना फास्फोरस, ना पोटेशियम, ना जिंक, ना सल्फर। इसलिए हमारे पौधे में कई तरह के पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और वो हमसे, हमको बाहर से लाके समय समय पर उनकी पूर्ति करनी पड़ती है। लेकिन अगर आप क्लोरोपारीफास का यूज नहीं करते तो आपके खेत में हर फसल के अंदर धीरे धीरे करते हुए लगभग दो से तीन साल के अंदर हर तरह की फफूंद, हर तरह के बैक्टीरिया और हर तरह के जीवाणु उपलब्ध हो जाते हैं। तो उस, उस तीन साल के बाद किसान को बाहर से कोई भी खाद वगैरह, कोई भी फर्टिलाइजर, कोई भी भाई टॉनिक बाहर से ला के और अपने खेत में देने की आवश्यकता नहीं होती। तो अब आते हैं भाई मेन टॉपिक पे। मेन टॉपिक हमारा है भाई दीमक। तो सबसे पहला उदाहरण क्या है, जैसे हम कोई पेड़ देखते हैं, जैसे हमने नीम का पेड़ देखा या हमने शीशम का पेड़ देखा, तो उस पे दीमक आपको नीचे से लेकर उसके तने के साथ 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 करके ऊपर तक आपको दीमक दिखाई देगी। लेकिन आप एक दूसरा पौधा देखें कोई भी, जिसका जो त्वचा होती है, यानी कि जो तना होता है, तने की जो त्वचा होती है चारों तरफ की, वो चिकनी होती है, जैसे सफेदा, जामुन, उस पर आपने कभी दीमक देखा है? अगर देखा होगा तो बहुत ही कम चांस होते हैं। वो भी कब होते हैं, जब उस पर ज्यादा धूल मिट्टी जम जाती है। और उसका सफेदा क्या होता है, सफेदा एक टाइम ऐसा होता है उसमें भी जो त्वचा होती है वो खुरदरी हो जाती है। तो साथियों, आगे बढ़ने से पहले एक दीमक के बारे में आपको एक बात बता देता हूं। दीमक एक बात कहता है, सजीव चीज जिसके अंदर जीव होता है, जैसे इंसान, पेड़ पौधे, घास फूस, कोई भी वनस्पति, तो जिसके अंदर जीव होता है वो उसको बोलते हैं हम सजीव। एक होता है निर्जीव, जैसे फर्नीचर या भी कटी हुई लकड़ी या जिस पौधे के अंदर जान नहीं है वो पौधा। तो कहता है निर्जीव को छोड़ूँगा नहीं, सजीव को कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊँगा। तो जैसे नीम, नीम की जो ऊपरली त्वचा होती है तने की, वो त्वचा हमेशा खुरदरी होती है और खुरदरी जब उसको आप खर्च के देखेंगे किसी भी लकड़ी उसे हथियार से उसको खुरच के देखेंगे तो ऊपर वो निर्जीव होती है, सूखी हुई होती है। इसी तरह से शीशम होया, नीम होया या कोई भी जैसे बबूल का पेड़, उसकी भी ऊपरली त्वचा क्या होती है, खुरदरी होती है। जिस पेड़ की त्वचा खुरदरी होगी वो हमेशा ऊपरली त्वचा कुछ उसका अंश वो निर्जीव हो जाता है और जिसकी त्वचा चिकनी होगी तो उसका अंश कोई भी निर्जीव नहीं होता, तो उस पर आपको दीमक नजर नहीं आएगा। अगर दीमक नुकसान पहुंचाता तो हर पेड़ पर नुकसान पहुंचाता, क्योंकि नीम बहुत कड़वा होता है लेकिन नीम के ऊपर तक चला जाता है। आप खुद डिसाइड करें भाई दीमक आपको फायदा पहुंचा रहा नुकसान पहुंचा रहा है। दूसरा, जैसे हमने गेहूं लगाया या धान लगाया या हमने और भी कोई भी फसल लगाई, तो जैसे हमारे खेत के चारों तरफ हम देखेंगे भी गेहूं का खेत है, आपने किसी भी कोने में या कहीं बीच में आपने कुछ जगह देखी भाई हमारा गेहूं यहाँ पीला हो रहा है, आपने ध्यान नहीं दिया, लेकिन दो तीन दिन के बाद आप फिर खेत में आए तो उसमें आपने देखा कुछ गेहूं लगभग ऊपर से सूख रहा है। तो जैसे आप उसको गेहूं को पाड़ के देखेंगे भाई क्या कारण हो रहा है इसमें, तो वो कभी भी जड़ समेत नहीं आता, जड़ से थोड़ा ऊपर उसका तना ऐसे ऊपर खिंच के आ जाता है। तो जैसे हम देखेंगे उसकी जो नाली होती है उस नाली के अंदर आपको दीमक नजर आएगा, तो आपके दिमाग में एक ही बात जाएगी, अगर भाई दीमक ने हमारा गेहूं खराब कर दिया, दीमक ने गेहूं काट दिया। लेकिन सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है, अगर दीमक आपके गेहूं को नुकसान करता तो उसकी जड़ समेत वो ऊपर आता, लेकिन वो बीच से ही क्यों आया, बीच से ही दीमक ने क्यों काटा उसको? वो इसलिए काटा, जब आपने पौधा उसमें पीलापन आया तो आप समझ लेना उसके अंदर बीमारी आ गई। और बीमारी क्या होती है, कुछ सूक्ष्म कीड़े होते हैं, वो कीड़े हानिकारक होते हैं। जैसे मैं उदाहरण दूं नीमाटोड, नीमाटोड सूक्ष्म होता है, जो भी हमारी कोई भी पौधा है, जैसे पहले टमाटर, मिर्च, बैंगन, इन चीज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में नीमाटोड होता था, लेकिन आज लगभग हर फसल के अंदर 80 से 90 परसेंट फसलों के अंदर नीमाटोड का असर देखने को मिल रहा है। तो जो नई रूट जोन होती है, एक जड़ होती है मेन, जो खाली पौधे को खड़ा रखने के लिए सहायक होती है। उसके बाद जिस जड़ों के माध्यम से पौधा खाना लेता है वो जड़ें साइड में फैलती हैं और वो नई नई जड़ें होती हैं, वो व्हाइट रूट बोलते हैं उसको, व्हाइट जड़ें होती हैं। तो जैसे वो जड़ें विकसित होती हैं तो उसके अंदर नीमाटोड घुस जाता है और उस जड़ों का जो रस होता है उसको चूस लेता है वो पूरी तरह से। तो कुछ टाइम के बाद वो पौधा हमारी नज़रों में तो सजीव है, लेकिन दीमक की नज़रों में, क्योंकि वो पौधा जैसे ही खुराक बनाना बंद कर देगा तो कुछ टाइम तो खड़ा रहेगा, कुछ टाइम के बाद ही मरेगा वो पौधा।
तो दीमक की नज़रों में वो निर्जीव हो चुका है तो उस पर दीमक अपना असर शुरू कर देता है। कभी आपने कोई भी फ्रूट प्लांट का पौधा आपने देखा है, जब उसने आपने देखा भी पौधा हमारा सूख गया ये, या पौधा मुरझा रहा है तो आपने पाड़ के देखेंगे तो उसकी जड़ों में के चारों तरफ़ आपको दीमक नज़र आएगा। लेकिन वो दीमक उसके अंदर कब आया? दीमक तब आया जब उसके अंदर निमाटोड या अन्य कोई भी फंगस, हानिकारक फंगस या भी विल्ट या उसके अंदर कोई भी जड़ गलन की समस्या आई, किसी भी कारणवश से उस समस्या आई तो वो पौधा क्या हुआ, उसकी जो नए रूट जोन थी वो खत्म हो चुकी, खत्म होती है, दीमक को पता लग गया पौधा निर्जीव हो गया तो उसने दीमक ने आके उसमें अपना घर बनाना शुरू किया और उसको खाना शुरू किया। दीमक क्या करता है? कोई भी किसान अगर बाग लगा रहा है या कोई भी किसान, जैसे हम गेहूँ की कटाई कर देते हैं, धान की कटाई कर देते हैं, उसको अगर अपने खेत में उसको हम रूटावेटर से या हर्रो से या किसी भी चीज़ से अगर उसको हम खेत के अंदर उसको मिक्स कर देते हैं मिट्टी के अंदर तो जिस खेत के अंदर ज़्यादा दीमक होगा तो वो जल्दी से उसको डीकम्पोज काम करेगा। उसको खाना बना के जो दीमक लेटरिन करता है, वो उसके अंदर हर तरह से न्यूट्रिएंट अवेलेबल होते हैं। वो एक किस्म का खाद का काम करता है। उसके अंदर जितने भी पोषक तत्व, चाहे nitrogen, phosphorus, potassium, zinc, sulphur, magnesium, जितने भी पौधे को आवश्यकता होती है, उसके अंदर वो जो खाना खाता है, खाना खा के जो लेटरिन करता है, ठीक है, उसके अंदर वो सभी पोषक तत्व अवेलेबल होते हैं। चाहे वो लकड़ी खाता है, चाहे वो भाई आपका कोई खरपतवार वगैरह कुछ भी खाता है, कुछ वो परसेंट मिट्टी भी खाता है, तो वो जब जैसे लेटरिन करता है उसके अंदर पोषक तत्वों की भरमार होती है। तो जहाँ दीमक ज़्यादा होगा उस खेत के अंदर आपने देखा होगा वो जल्दी से डीकम्पोज हो जाता है, और जितना जल्दी डीकम्पोज होगा उतना ही उसके अंदर ज़्यादा कार्बन की मात्रा बढ़ेगी। कुछ बैक्टीरिया का मैं अहम रोल होता है इसके साथ। खेत के अंदर ज़्यादा बैक्टीरिया होंगे, ज़्यादा जीवाणु होंगे, तो उसको उतना ही जल्दी डीकम्पोज करेंगे, तो उतना ही जल्दी उसके अंदर केचुआ आएगा। जिस खेत के अंदर क्लोरोपारीफास यूज कर दिया, उस खेत के अंदर आपको जितना भी केचुआ, चाहे आपका दो साल से तीन साल से मेहनत करने के बाद केचुआ उत्पन्न होया, अगर क्लोरोपारीफास का आपने इस्तेमाल कर लिया तो वो पूरा ही केचुआ मर जाएगा, जीवाणु मर जाएँगे, केचुआ मर जाएँगे और आपका दीमक भी मर जाएगा। अब एक बात आती है, अब बहुत से किसान ये कहेंगे जब हमने क्लोरोपारीफास डाली तो हमारे बाकी जो गेहूँ थे वो बिल्कुल हरे भरे हो गए और वो बढ़िया हो गए। तो वो तथ्य क्या है, जैसे ही आपने क्लोरोपारीफास डाली तो जो उसके अंदर नीमाटोड वगैरह था, नीमाटोड उसमें कुछ हद तक लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट वो नीमाटोड मर गया। हंड्रेड परसेंट क्लोरोपारीफास से नीमाटोड नहीं मरता है। अस्सी से सत्तर से अस्सी परसेंट उसके अंदर मरिया तो मरने के बाद उसकी नई जड़ें फिर विकसित होगी तो इसलिए वो पौधा हरा भरा हो गया। तो आपको नजर आपकी नजरों में होता भी है, मैंने क्लोरोपारीफास डाली तो हमारा पौधा बच गया। मैं एक उदाहरण और देता हूं। आप एक खेत में जहां दीमक का असर सबसे ज्यादा है उस खेत में गेहूं लगा दीजिए। गेहूं लगाने के बाद लगभग उसके अंदर पंद्रह से सोलह या भी बीस या पच्चीस, जितना भी जो भी आप लगा सकते हो, बीस फीट पे, पच्चीस फीट पे या तीस फीट पे, उसके अंदर कोई भी लकड़ी गाड़ दीजिए चार से पांच फीट की, ऐसे लकड़ी गाड़ दें बीस फीट पे, पच्चीस फीट पे, ऐसे ऐसे खेत में। तो आप कुछ समय के बाद देखोगे, लगभग दो महीने के बाद, जहां आपने लकड़ी को गाड़ा है तो उसके चारों तरफ लगभग एक से डेढ़ फीट, दो फीट के चारों तरफ, बाकी जो आपका खेत के अंदर गेहूं मान लीजिए उदाहरण के तौर पर दो फीट का है, लेकिन जहां आपने लकड़ी गाड़ रखी है वहां आपका गेहूं जो है ढाई फीट के करीब मिलेगा। और बाकी आपके जितने भी जो खेत में गेहूं है, हो सकता है कहीं पीला भी नजर आ जाए, लेकिन वहां आपका गेहूं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट काला नजर आएगा या नेचुरल कलर नजर आएगा, और उसका पत्ता भी चौड़ा होगा। अगर पत्ता चौड़ा होगा और गेहूं हष्टपुष्ट होगा तो जब बाली निकलने का समय आएगा तो जो और जगह आपकी बाली निकलेगी और एरिया में, जहां लकड़ी कट रही है उस एरिया को छोड़ के, तो वहां पर आपकी बाली मान लीजिए उदाहरण के तौर पे दस ग्यारह कोडी की है, सपोज करो आठ इंची है या सात इंची या छह इंची है, अगर और खेत में आपकी सात इंची है तो वहां पर आपकी आठ इंची बाली आएगी। अगर वो दस ग्यारह कोडी की है तो वहां बारह तेरह कोडी की आएगी। अगर वहां बारह तेरह कोडी की और खेत में है तो वहां कम से कम आपको तेरह से चौदह कोडी की बाली नजर आएगी। कारण क्या है, वहां उसका दाना भी आपको मोटा नजर आएगा। तो अगर दीमक नुकसान करता तो उस एरिया में तो जहां लकड़ी थी वहां तो दीमक सबसे ज्यादा आ गया, तो वहां गेहूं आपका मजबूत क्यों हुआ, वहां गेहूं तंदुरुस्त क्यों हुआ, वहां गेहूं की बाली बड़ी क्यों हुई, पत्ता चौड़ा क्यों होया, आप इसका खुद अंदाजा लगा सकते हैं। इससे ज्यादा मैं इसके बारे में आपको कुछ नहीं कह सकता। मेरा मेन औचित्य क्या है, अगर दीमक खेत के अंदर है, खासकर जो जैविक खेती कर रहा है, तो वो जितने भी हम समय समय पर काट छाट करते हैं पौधे की और वो खेत के अंदर डाल देते हैं। जिस खेत के अंदर दीमक नहीं है तो वो लगभग एक साल दो साल तक ऐसे ही देखोगे तो वो ऐसे पड़ा रहेगा, चाहे वो टहनिया इतनी बड़ी है, चाहे इतनी बड़ी है, चाहे इससे भी बड़ी है। अगर दीमक है तो आप देखेंगे तीन चार महीने के बाद वो धीरे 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 डीकम्पोज होना शुरू हो जाएगा, उसको खाना शुरू कर देगा दीमक, और उससे न्यूट्रिएंट लेके क्योंकि वो ज़मीन से भी न्यूट्रिएंट लेता है और उससे भी न्यूट्रिएंट लेके और वो जब लेटरिन करता है, वो आपकी खेत में जहाँ दीमक, या मैं एक आपको उदाहरण देता हूँ, जहाँ आपको दीमक की मिट्टी ज़्यादा नज़र आए, दीमक का घर नज़र आए, वहाँ से कुछ मिट्टी लेके आना, लगभग एक एक मुट्ठी भर मिट्टी, और उस आप कोई भी खाद डाल रहे हैं, सपोज़ करो आपने किसी भी पौधे के अंदर सौ ग्राम सागरिका डाली या बायोविटा डाली या भी आपने कोई भी जैविक दानेदार खाद डाला, वो सौ ग्राम एक प्लांट के चारों तरफ़ डाल दीजिए और एक प्लांट में सौ ग्राम और वो मिट्टी एक मुट्ठी भर वो भी डाल दीजिए। डालने के बाद दो से तीन महीने के बाद खुद आप चमत्कार देखेंगे, जिसके अंदर आपने दीमक की मिट्टी डाली थी वो पौधा उससे ज़्यादा तंदुरुस्त होगा। तो ये दीमक के बारे में कुछ नॉलेज थी जो मैंने आज तक अपने अध्ययन में पाया। मैंने इसका कई साल से, क्योंकि पहले मैं भी बार बार ले क्लोरफारीपास या दीमक की और कोई भी दवाई अपने खेत में डाल देता था, लेकिन जैसे मेरे जैविक खेती का भूत सवार होया तो संघर्ष तो मेरे सामने भी काफ़ी आए, तो मैंने इसका अध्ययन किया। तो साथियों, अध्ययन करने के बाद जहां मेरे खेत में दीमक की संख्या बढ़ी तो वहीं पर मैंने देखा अब बहुत जल्द ही उस खेत के अंदर कोई भी खरपतवार या भाई कोई लकड़ी या भाई कोई भी वेस्टेज अगर वहाँ पड़ा है तो वो बहुत जल्दी डीकम्पोज होना शुरू हो गया, हो चुका है, यानी कि खाद में बदलना शुरू हो चुका है। और जहाँ नहीं है तो वहाँ पर ऐसे ही जैसे कोई भी पौधा मर जाता है उसको खेत में हम साइड में डाल देते हैं, खेत से बाहर नहीं निकालते। अगर कोई टहनी काटनी है तो वहीं डाल देते हैं, उसको बाहर नहीं निकालते। लेकिन जहाँ दीमक नहीं है वो ऐसे ही पड़ी रहती है, क्योंकि पिछले साल मैंने एक गलती कर दी थी, मैंने हर्बिसाइड का इस्तेमाल कर दिया था ज़्यादा खरपतवार खरपतवार होने के कारण, तो वो उसके कारण जीवाणु की संख्या भी काफ़ी कम होगी और मेरा जितना भी जो केचुआ था, मैंने लगातार दो साल से जो मेहनत की थी उस पर पानी फिर गया था। तो इसलिए मैंने एक वीडियो में स्पेशल कह रखा है, किसान दो गलती ज़िंदगी में कभी ना करे जो जैविक खेती करे, खासकर या प्राकृतिक खेती करे है, एक तो क्लोरोफारिपास का यूज़ ना करे और एक हर्बिसाइड का यूज़ ना करे। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।